दोस्तों, हम सभी को पता है आज के दिन राम जन्मभूमि अयोध्या में राम मंदिर का भूमि पूजन हो रहा है। इसी के चलते दोस्तों मैं आपको इस video में राममंदिर भूमिपूजन के रिलेटेड एक छोटा सा स्टेटस वीडियो एडिटिंग के बारे में बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, राममंदिर भूमिपूजन के बारे में एक छोटा सा वीडियो आप एडिट करके अपने व्हाट्सएप के ऊपर स्टेटस रख सकते हो, जिसको देख के दोस्तों आपके कई सारे दोस्त बिल्कुल चौंक जाएंगे, बिल्कुल उनको भी शौक लग जाएगा कि आखिरकार ये वीडियो स्टेटस आपने कैसे एडिट किया। तो चलिए दोस्तों, इसी के बारे में हम बात करने वाले इस video में। वीडियो में तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस video में। तो दोस्तों, काफी दिनों से चलते आ रही राम जन्मभूमि अयोध्या में भूमि पूजन के बारे में काफी दिनों से चर्चाएं चल रही थी, लेकिन आखिरकार आज का दिन वो आ गया कि आज के दिन में राम जन्मभूमि अयोध्या में राम मंदिर का भूमि पूजन हो रहा है। इसी के चलते दोस्तों हम इस video में राममंदिर भूमिपूजन के बारे में एक छोटा सा वीडियो एडिट करने वाले हैं, जिस वीडियो को हम अपने व्हाट्सएप स्टेटस के ऊपर या फिर अलग कोई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर शेयर करके बिल्कुल हमारे दोस्तों को चौंका सकते हैं। तो कैसे दोस्तों उस वीडियो को एडिट करना है, इसी के बारे में डिटेल्स में हम बात करने वाले हैं इस video में। तो चलिए दोस्तों, ज्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को शुरुआत करते हैं। इससे पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, चैनल पर दोस्तों आप नए हो तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकन को कर दीजिए प्रेस। इससे क्या होगा दोस्तों, जब भी मैं कुछ इस तरह यूजफुल वीडियो अपने चैनल के ऊपर अपलोड करूंगा तो उस वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको आपके मोबाइल स्क्रीन के ऊपर मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरुआत करें। तो दोस्तों राममंदिर भूमिपूजन के बारे में एक छोटा सा वीडियो अगर हम एडिट करके अपने व्हाट्सएप स्टेटस के ऊपर या फिर अदर कोई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के ऊपर अपलोड करना चाहते हैं तो दोस्तों ये वीडियो एडिट करने के लिए हमें एक छोटे से एप्लीकेशन पे यहाँ पे जरूरत लेनी होगी, जिस एप्लीकेशन का नाम है दोस्तों काइनमास्टर। तो दोस्तों जैसे आप काइनमास्टर ओपन करते हो तो आपके सामने कुछ इस तरह इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो आपको यहाँ पे सिंपल से प्लस वाले आइकॉन के ऊपर क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे स्क्रीन सिलेक्ट करनी होगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो 16.9 ये वाली स्क्रीन आपको यहाँ पे सिलेक्ट करनी होगी। जैसे ही दोस्तों ये स्क्रीन आप सिलेक्ट करते हो तो आपके सामने कुछ इस तरह इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे मीडिया का ऑप्शन हमें मिल चुका है। तो सिंपल से दोस्तों आपको यहाँ पे मीडिया के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना होगा। इसके बाद आपके मोबाइल की गैलरी यहाँ पे ओपन हो जाती है।
तो आप यहाँ पे देख सकते हो जो बैकग्राउंड का हमें यहाँ पे नाम शो हो रहा है, सिंपल से इस बैकग्राउंड के ऊपर हमें क्लिक करना होगा। बैकग्राउंड के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप कोई भी एक बैकग्राउंड सिलेक्ट कर सकते हो जो भी आपको अच्छा लगता है। दोस्तों मैं आपको यहाँ पे दिखाने के लिए कोई भी एक बैकग्राउंड सिलेक्ट करता हूँ। बैकग्राउंड सिलेक्ट करने के बाद हमें जितना वीडियो लेंथी बनाना है बिल्कुल दोस्तों इस बैकग्राउंड को यहाँ से आपको बढ़ा देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे ओके पर क्लिक करना होगा। अब दोस्तों आपको यहाँ पे ध्यान से इस वीडियो को देखना होगा विदाउट स्किप करते हुए, क्योंकि दोस्तों आप यहाँ पे थोड़ी सी भी अगर स्टेप मिस करते हो तो शायद आप मेरी तरह वीडियो एडिट नहीं कर पाओगे। तो बिल्कुल दोस्तों आपको यहाँ पे ध्यान से इस वीडियो को देखना होगा। तो अब दोस्तों आपको यहाँ पे आने के बाद लेयर के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों आप लेयर के ऊपर क्लिक करते हो तो आपके सामने इस तरह पांच ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। तो आपको ऊपर वाला जो ऑप्शन है मीडिया का, सिंपल से मीडिया के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों आप मीडिया के ऊपर क्लिक करते हो तो वापस से आपके मोबाइल की पूरी गैलरी ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों आपको यहाँ से वो वीडियो सिलेक्ट करना है जो वीडियो आपने इस वीडियो के स्टार्टिंग में देखा था। तो ये वीडियो की लिंक दोस्तों आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस लिंक के ऊपर क्लिक करके ये वीडियो आपको आपके मोबाइल की गैलरी में डाउनलोड करके रखना है। तो सिंपल से दोस्तों ये वीडियो मेरे गैलरी में पहले से ही अवेलेबल है, तो इस वीडियो को मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ। आप देख सकते हो दोस्तों बिल्कुल वो वीडियो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया है। जैसे दोस्तों ये वीडियो सिलेक्ट करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह इंटरफेस यहाँ पे ओपन हो जाता है। आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर ऊपर की तरफ जो ये वाला ऑप्शन है सिंपल से यहाँ पे क्लिक करना होगा। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आप देख सकते हो ऑफ वाला जो ऑप्शन है इसके बाजू में जो आपको स्क्वायर दिखाई दे रहा है, सिंपल से इस स्क्वायर के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो आपका जो वीडियो आपने सिलेक्ट किया था आपकी गैलरी से, बिल्कुल ये वीडियो की आप स्क्रीन देख सकते हो बड़ी हो चुकी है। आपको क्या करना है, आपने जो बैकग्राउंड सिलेक्ट किया था उसकी जो लेंथ काफी बड़ी है, तो सिंपल से उस बैकग्राउंड के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आपको टच करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ जो सीजर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, कैंची का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सिंपल से कैंची के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो आपको यहाँ पे trim to right of play head के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो आपका बैकग्राउंड जो ज्यादा आपको दिखाई दे रहा है वो सिंपल से यहाँ से कट हो जाता है। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो आपके बैकग्राउंड की लेंथ और आपके वीडियो की लेंथ बिल्कुल यहाँ पे मैच हो चुकी है। अब आपको जहाँ पे ये ग्रीन स्क्रीन नजर आ रही है, सिंपल से यहाँ पे उस वीडियो को आपको यहाँ पे स्टॉप कर देना है। इसके बाद इस वीडियो के ऊपर क्लिक करना है।
इसके बाद दोस्तों वापस से आपको लेयर के ऊपर क्लिक करना है। लेयर के ऊपर क्लिक करने के बाद मीडिया के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे जो भी आपको फोटो ऐड करनी है सिंपल से वो फोटो यहाँ से आपको सिलेक्ट करनी होगी। तो मेरे गैलरी में ऑलरेडी ये फोटो है, आपको भी अगर ये फोटो चाहिए तो आप सिंपल से वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस फोटो की लिंक मैंने दे दी है, आप वहां पे क्लिक करके इस फोटो को आपके मोबाइल की गैलरी में यहाँ से फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। ये फोटो सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे इसका जो भी आपको लेंथ चाहिए, जिसको अप डाउन छोटा बड़ा आपको यहाँ से ध्यान से करना होगा। बिल्कुल आपकी जो ग्रीन स्क्रीन है उसके बराबर मैच इस फोटो को आपको करना है। अब आप देख सकते हो दोस्तों, बिल्कुल जो हमारे वीडियो में जो ग्रीन स्क्रीन है उसके बराबर मैच में मैंने ये फोटो यहाँ पे ऐड कर दिया है, सेट कर दिया है। दोस्तों आप यहाँ पे एक बात ध्यान रखना, ये फोटो जो हमने सिलेक्ट किया है ये आज राम मंदिर का भूमि पूजन है, इसके लिए मैं यहाँ पे ये फोटो सिलेक्ट कर रहा हूँ आपको सैंपल में दिखाने के लिए। लेकिन दोस्तों आप यहाँ पे किसी का भी फोटो ऐड कर सकते हो, जो भी फोटो आपको यहाँ पे ऐड करना है आपके गैलरी का कोई भी फोटो आप यहाँ पे ऐड करके उस बंदे को सरप्राइज दे सकते हो, उस बंदे को चौंका सकते हो। आप चाहो तो आप यहाँ पे आपकी गर्लफ्रेंड की फोटो भी ऐड कर सकते हो, जो कि बहुत ही ज्यादा इफेक्टफुल वीडियो आपका बन जाता है। तो मैं आपको सैंपल में दिखाने के लिए आज राम मंदिर का भूमि पूजन है, इसके लिए मैं यहाँ पे ये फोटो जो मेरे मोबाइल में गैलरी में है, बिल्कुल ये फोटो मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ। अब आप देख सकते हो दोस्तों, जो फोटो हमने सिलेक्ट किया था और हमारे वीडियो की जो ग्रीन स्क्रीन थी वो फोटो और हमारे वीडियो की ग्रीन स्क्रीन यहाँ पे परफेक्ट मैच हो चुकी है। अब दोस्तों आपको जो आपने वीडियो ऐड किया था ग्रीन स्क्रीन वाला, उस वीडियो के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे क्रोमा की के ऊपर क्लिक करना है। क्रोमा की के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे इस वाला ऑप्शन शो हो जाएगा, तो आपको सिंपल से यहाँ पे अनेबल कर देना है। इसके बाद जो नीचे कलर आपको शो हो रहा है, सिंपल से इस कलर के ऊपर क्लिक करके आपको यहाँ पे ग्रीन कलर सिलेक्ट कर देना है। इसके बाद दोस्तों आप आपका वीडियो यहाँ पे प्ले करके देख सकते हो। तो इसमें दोस्तों आप देख सकते हो, आप जो वीडियो में जो आपने फोटो ऐड की है वो फोटो बिल्कुल हमारे वीडियो में फ्रंट में दिखाई दे रही है। यहाँ पे आप देख सकते हो लेफ्ट साइड में, तो लेफ्ट साइड में जो थ्री डॉट दिखाई दे रहा है यहाँ पे सिंपल से क्लिक करना होगा। थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह इंटरफेस आ जाएगा। ये जो सेंड बैकवर्ड वाला ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहा है, सिंपल से सेंड बैकवर्ड के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका जो फोटो है वो बैक साइड में चला जाएगा। मतलब कि जहां पे भी आपकी ग्रीन स्क्रीन थी वहीं पे वो फोटो जो आपने सिलेक्ट किया है वो दिखाई देगा। अदरवाइज वीडियो में कहीं पे भी आपने जो फोटो सिलेक्ट किया है वो बिल्कुल भी नहीं दिखाई देगा। आप दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो फोटो हमने ऐड किया था बिल्कुल स्क्रीन के अंदर हमें काफी ज्यादा इफेक्टफुल यहाँ पे शो हो रहा है।
दोस्तों तो हमारा वीडियो बिल्कुल यहाँ पे बन के रेडी हो चुका है। लेकिन दोस्तों आप एक बात यहाँ पे नोटिस कर सकते हो, इस वीडियो में आपको कहीं पे भी बैकग्राउंड में म्यूजिक या फिर कोई भी आवाज सुनाई नहीं दे रहा है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे अगर मैं कोई बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड कर देता हूँ तो कॉपीराइट का काफी ज्यादा यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाती है। इसके लिए दोस्तों मैं यहाँ पे कोई भी बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड नहीं कर रहा हूँ। लेकिन दोस्तों अगर आपके पास कोई बैकग्राउंड म्यूजिक है जो आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हो तो सिंपल से आप यहाँ पे ऑडियो के ऊपर क्लिक करके बैकग्राउंड में आप ऐड करना चाहते हो आप सिंपल से यहाँ से ऐड कर सकते हो। जैसे ही दोस्तों आपका वीडियो यहाँ पे डन हो जाता है तो आपको यहाँ पे शेयर का ऑप्शन दिखाई देता है। सिंपल से शेयर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके आपको यहाँ पे कहीं पे भी टच नहीं करना है, सिंपल से आपको एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप एक्सपोर्ट के ऊपर क्लिक करते हो तो आपका वीडियो आपके मोबाइल गैलरी में बाय डिफॉल्ट सेव हो जाता है। आप चाहो तो उस गैलरी से उस वीडियो को अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर या फिर सोशल मीडिया ऐप के कहीं भी अदर प्लेटफॉर्म के ऊपर शेयर कर सकते हो। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको काफी ज्यादा पसंद आया होगा। वीडियो अगर दोस्तों आपको अच्छा लगा तो वीडियो को कर देना दोस्तों छोटा सा लाइक। चैनल पर दोस्तों आप नए हो तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन को कर दीजिए प्रेस। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, good luck, good day and thank you for watching this video.